Hello and welcome friends, Google sheet सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो है गूगल शीट की। गूगल शीट में खास क्या है, आइए आपको दिखाता हूं। देखिए, एक चीज तो तय है कि गूगल शीट के अंदर आपको काफी ज्यादा ईज मिल जाती है, काफी ज्यादा आसानी हो जाती है अगर आप गूगल शीट पर काम करते हैं तो, इन कंपैरिजन टू एक्सेल। अब यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे सेल्समैन या और तमाम लोगों के नाम लिखे हुए हैं, जैसे एलिस है, बॉब है, चार्ली है, डेविड है, ईव है, फ्रैंक है, जॉर्ज है, यहाँ पे बॉब है, टॉम है, एलिस है। तो ये बहुत सारे लोगों के नाम लिखे हुए हैं, ठीक है। कुछ लोग अब ये सारे लोग अलग अलग डिपार्टमेंट के हैं, जैसे ये सेल्स है, ये मार्केटिंग है, फिर यहाँ सेल्स है, मार्केटिंग है, सेल्स है, मार्केटिंग सेल्स, मार्केटिंग सेल्स, ये मार्केटिंग सेल्स चल रहा है, ठीक है। ये डेटा तो और भी लंबा हो सकता है, ठीक है। हमारी रिक्वायरमेंट क्या है कि हम जब भी अस्सी परसेंट या इस तरह का कोई क्राइटेरिया है, अस्सी परसेंट से अबव रहा हो सेल्स का स्कोर, ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में उन लोगों की संख्या ज्ञात करना चाहते हैं कि कितने लोगों ने अस्सी परसेंट से ज्यादा स्कोर किया। तो ये संख्या कैसे पता चलेगी, इसको आज के इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है। एक खास खास किस्म का फॉर्मूला है, फंक्शन है, उसके थ्रू इसको जानेंगे, ठीक है। अब हम यहां पर लगाएंगे इक्वल टू का साइन, ठीक है, और यहां पे लगाते हैं Countifs. यहां पर ध्यान दीजिएगा, ये Countifs है, काउंट if नहीं है, ठीक है। और यहां से डिपार्टमेंट के नेम को सेलेक्ट करेंगे, तो ये डिपार्टमेंट के नेम हो गए, ठीक है। फिर क्या करते हैं, कॉमा लगाते हैं और कॉमा लगा करके जैसे ही हम डिपार्टमेंट के नेम को क्राइटेरिया सेलेक्ट करनी है, जैसे डिपार्टमेंट हम कौन सा देखना चाहते हैं, सेल्स वाला कितने लोगों के पास डिपार्टमेंट है ये पता करना चाहते हैं, या मार्केटिंग पता करना चाहते हैं। सपोज कीजिए सेल्स ही पता करना चाहते हैं, तो यहां पर हमको क्या करना है, डबल कॉमा में लिख देना है सेल्स, जैसे लिखा हुआ है वैसे ही लिख दीजिए सेल्स। तो ये हो गया सेल्स। अब इस डबल कॉमा को क्लोज कीजिए, फिर कॉमा लगाइए और फिर डबल कॉमा, और फिर क्या करना है आपको, ये वाला यानी स्कोर वाला पूरा पोर्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है, इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए। फिर लगाइए कॉमा और कॉमा लगा के डबल कॉमा लगाइए, ग्रेटर देन अस्सी कर दीजिए, पचासी कर दीजिए, जो भी क्राइटेरिया देनी हो वो यहाँ पर दे करके अब इसे बंद कर दीजिए ब्रैकेट को और एंटर प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सिक्स आ गया है। अब सिक्स का क्या मतलब है उसको समझते हैं। जैसे यहाँ देखिए, ये एलिस का डिपार्टमेंट क्या है, सेल्स का है। हम सेल्स का ही डिपार्टमेंट खोज रहे हैं, तो मैं इसे एक डिफरेंट कलर से हाईलाइट करता हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पे एक डिफरेंट कलर से इसे हाईलाइट भी किया है हमने। तो ये देखिए, ये एलिस जो है सेल्स डिपार्टमेंट की है, और फिर यहाँ देखिए चार्ली है, ये भी क्या है, ये भी सेल्स डिपार्टमेंट के हैं। तो यहाँ पर भी इसका कलर मैं चेंज करता हूँ, यहाँ पर भी मैं कलर इसका चेंज करता हूँ। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर ये सेल्स डिपार्टमेंट है, फिर यहाँ पर भी ये सेल्स डिपार्टमेंट है। तो जो भी सेल्स वाला डिपार्टमेंट है उसका कलर मैं चेंज कर रहा हूँ, उसको ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर देखिए ये भी सेल्स डिपार्टमेंट है, तो इसका भी कलर मैं चेंज कर रहा हूँ। फिर यहाँ पर ये भी सेल्स डिपार्टमेंट है, तो इसका भी कलर मैं यहाँ से चेंज कर दे रहा हूँ। तो जहाँ भी सेल्स डिपार्टमेंट हमें दिख रहा है उसका कलर मैं बदलता जा रहा हूँ।
आप इस इससे आपको ये अंदाजा लग जाएगा कि कितने लोग इसमें सेल्स डिपार्टमेंट के थे, ठीक है। क्योंकि हमारा आंसर आया हुआ है सिक्स, तो क्या सिक्स लोग सेल्स डिपार्टमेंट के हैं या नहीं है ये पता करना जरूरी। और साथ ही साथ ये भी कि अस्सी परसेंट से एबव सेलिंग है कि नहीं है, ठीक है। तो अगर अस्सी परसेंट से एबव सेलिंग नहीं होगी तो वो यहाँ पे आंसर आना नहीं चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं, और एक और बचा हुआ है यहाँ पर, तो ये भी सेल्स डिपार्टमेंट ही है। तो यहाँ से इसे मैं सेल्स डिपार्टमेंट जो है देख सकते हैं यहाँ पे हो गया है, ये देखिए इस तरीके से। और इसका टेक्स्ट का कलर मैं ब्लैक कर देता हूँ। तो अब देखिए कितने सेल्स डिपार्टमेंट है, एक दो तीन चार पाँच छः, कुल मिला के कितने अच्छे हैं। लेकिन अगर मान लीजिए आपको यही मार्केटिंग पता करना होता तो क्या करते, मार्केटिंग को पता करने के लिए आपको यहाँ पर लिख देना होता मार्केटिंग, ठीक है, M A R K E T I N G, तो ये मार्केटिंग हो जाता और मार्केटिंग के चार ही लोग हैं। तो देखिए ये एक, ये क्योंकि हमको अस्सी परसेंट से अबव देखना है ना, तो ये एक हो गया। यहाँ पे देखिए ये बॉब वाला जो है ये नब्बे परसेंट है। फिर यहाँ पे देखिए ये भी मार्केटिंग है, ये दो हो गया। फिर यहाँ देखिए ये मार्केटिंग है लेकिन ये एट ही परसेंट है, ठीक है। फिर यहाँ बॉब देखिए मार्केटिंग के हैं तो ये कितना हुआ, नब्बे परसेंट हुआ, तो ये तीन हो गया। और फिर यहाँ पर देखिएगा तो ये एलिस मार्केटिंग की है तो ये चार हो गया। अब बाकी जिमी तो आठ ही परसेंट है तो ये तो लिया नहीं जाएगा। तो इस तरीके से चार आ रहा है ये, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं कि आपको बात समझ में आई होगी कि ये कैसे करना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, thank you for watching this video.